CTET यानी कि सेंट्रल टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट की डेट आ गई है और इसके लिए जो डिटेल नोटिफिकेशन है वो बहुत जल्द आने वाला है, परंतु जो विंडो एड है वो आ गया है। दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं ज़ीरो पीरियड और सीटेट की जो डेट है वो आ गई है। आप समझ सकते हैं सीटेट से मेरा अभिप्राय क्या है, मैं क्या कहना चाहता हूँ। सीटेट का मतलब है केंद्रीय अध्यापक पात्रता परीक्षा या शिक्षक पात्रता परीक्षा, जिसे सेंट्रल टेट भी कहते हैं, टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट। इसकी डिटेलिंग मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं, आप बने रहिए चैनल पर। आप देख रहे हैं ज़ीरो पीरियड। पब्लिक नोटिस है ये सीबीएसई की वेबसाइट पर अपलोड कर दी गई है। चौदह तारीख की डेट पर यह सर्कुलेशन है। Central Board of Secondary Education will conduct the sixteenth edition of Central Teachers Eligibility Test in CBT mode. CBT mode कहने का मतलब मेरा ये है कि ये कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, आपको एक तरह से ऑनलाइन एग्जाम की तरह इसे आप ट्रीट करिएगा, पेन पेपर मोड में नहीं होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। ये होगा दिसंबर 2022 में, दिसंबर 2022। Exact date will be intimated on the admit card of the candidates. अब ये जो सीबीटी होगा सीटेट का, उसके लिए हर कैंडिडेट को जो डेट होगा वो उसके एडमिट कार्ड पे बता दिया जाएगा, परंतु महीने का अनाउंसमेंट इस लेटर पे कर दिया गया है दिसंबर 2022 का। तो दिसंबर में ये होगा। The test will be conducted in 20 लैंग्वेजेस, 20 भाषाओं में होगा, थ्रू आउट द कंट्री, पूरे देश में इसका आयोजन होगा। The detailed information bulletin containing details of examination, सिलेबस, languages, eligibility criteria, examination fees, examination cities and important dates will be available on CTET official website. CTET की अपनी एक ऑफिशियल वेबसाइट है, हालांकि ये सीबीएसई के अंडर काम करता है, सीबीएसई के अंडर ये वेबसाइट आती है। पूरी प्रक्रिया जो है एग्जाम लेने की उसको सीबीएसई कंडक्ट करता है, परंतु सीटेट की अपनी वेबसाइट है जिसमें आप इसके इंफॉर्मेशन देख सकते हैं। तो पूरी डिटेल इंफॉर्मेशन जो है वो सीटेट के वेबसाइट पर जो आपको आईडी दिया हुआ है C TET dot N I C dot in, इस पर शॉर्टली मतलब बहुत जल्दी है आपको मिल जाएगा। Aspiring candidates are requested to download the information bulletin from the above mentioned website. इस वेबसाइट पे जाकर के आप इंफॉर्मेशन ब्रोशर को डाउनलोड कर लें, उसमें आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। जो काम की बात है वो ये है कि दिसंबर महीने में ये टेस्ट होने जा रहा है और आपको इसमें अगर अपीयर होना है तो आप इस वेबसाइट पे बने रहिए, वेबसाइट पे आपको जानकारियाँ मिलती रहेंगी। आगे मैं पढ़ दूँ।
From the above mentioned website only and read the same carefully before applying. The aspiring candidates have to apply only online through CTET website. The dates for online application process will be intimated during the course of time. बहुत जल्द इसका जो ऑनलाइन एप्लीकेशन का डेट है और क्या तरीका होगा वो सारा कुछ इस वेबसाइट पे आ जाएगा। जो मोटी मोटी चीज़ें हैं वो मैंने आपको बता दी। दिसंबर के महीने में परीक्षा होने वाला है। एग्ज़ाम की फ़ीस का इसमें इस नोटिफिकेशन में मेंशन किया गया है, तो वो मैं आपके साथ शेयर कर दूँ। Application fee available, application fee applicable for CTET 2022 is as under category होगी इसकी जनरल और OBC में एक पेपर के लिए अगर आप अपीयर होते हैं, दोनों पेपर के लिए, only paper one or paper two, sorry only paper one or paper two, अगर आप पेपर वन के लिए या पेपर टू के लिए अपीयर होते हैं तो जनरल और OBC के लिए एक हज़ार रुपये फीस है, और अगर एक साथ दोनों में अपीयर हो रहे हैं तो बारह सौ रुपये फीस है, one thousand two hundred. S C S T और different abled oh sorry disabled children के लिए फाइव हंड्रेड रुपीज़ है, और अगर आप दोनों पेपर में अपीयर होते हैं तो सिक्स हंड्रेड है। तो ये दो इन्फॉर्मेशन आपको इस पे से मिल गई है। एक तो फीस की जानकारी मिल गई, आपको डेट की जानकारी मिल गई, और आपको वो वेबसाइट बता दिया मैंने जिस पर आपको नज़र रखनी है आगे आने वाले इन्फॉर्मेशन को समझने के लिए। तो दोस्तों ये थी जानकारी सीटेट के बारे में जो सीबीएसई की वेबसाइट ने दिया हुआ है। अगर आप यही जानकारी हिंदी में समझना चाहें तो मैं हिंदी में भी इसको शेयर कर देता हूँ। ये हिंदी की वेबसाइट से लिया गया है, आप इसमें से हिंदी से पढ़ सकते हैं। अगर आपको किसी तरह की असुविधा हो रही हो अंग्रेजी को समझने में तो आप इसे हिंदी में भी पढ़ सकते हैं और आप समझ सकते हैं उसी तरह से जैसे आपने अंग्रेजी में समझा है। तो दोस्तों ये थी जानकारी। अगर आप शिक्षक बनना चाहते हैं, आपने बीएड कर रखा है, डीएड कर रखा है और आप शिक्षण को अपना कैरियर बनाना चाहते हैं तो आपको ज़रूर सीटेट पे अपीयर होना चाहिए। पूरी जानकारी बहुत जल्दी सीटेट की वेबसाइट पे आ जाएगी। जैसे ही जानकारी आएगी मैं आपके लिए साझा करूंगा, मगर फिलहाल आप ये जानकारी ज़रूर नोट कर लें कि दिसंबर के महीने में ये परीक्षा होने वाला है। 20 भाषाओं में आयोजित की जाएगी, पूरे शहर में इसकी परीक्षा होगी और सारा कुछ जो विवरण होगा वो C TET dot N I C dot in पर मिल जाएगा। वहाँ पर आपको जो ब्रोशर है, जिसको हम कह सकते हैं कि एक तरह से प्रोस्पेक्टस है इस पूरे से एग्ज़ाम के लिए, बुलेटिन है, उसमें आपको मिल जाएगी। फीस के बारे में जानकारी दे दी गई है। OBC और जनरल के लिए एक हज़ार और बारह सौ है, एस सी एस टी और विकलांग कैंडिडेट के लिए पाँच सौ और छः सौ रुपये है। इसी तरह की जानकारियों के लिए आप मेरे चैनल पर बने रहिए। ज़ीरो पीरियड में हम लगातार एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ और करियर मेकिंग न्यूज़ और इसके अलावा डिफरेंट एग्जाम से रिलेटेड सिलेबस वीडियो डालते रहते हैं। आप इन वीडियो से अपने आपको इन परीक्षाओं की तैयारियों में मदद ले पाएंगे, ऐसी हमारी पूरी आशा है। मिलेंगे नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक इंतज़ार करिए, अपना ख्याल रखिए और उनका ख्याल रखिए जो आपका ख्याल रखते हैं। धन्यवाद।